पोकुस हम करेंगे IB Housing Finance ये हम देख रहे दिन के निचले इस तर से थोड़ा सा recovery की कोशिच देख रही है Nira, IB Housing इस समय क्या रहा है बन रही है तेकि ये इस टॉक में बहुत एक important trend line breakout आ चुका है पिछले अफते में और वो आया था around 120 के पास में तो ब्रेक आउट के बाद में रेटेस्ट करने को आता है वो लेवल तो ये वही रेटेस्ट करने के लिए आया है नीचे में बड़ा इस टॉक में एक बार रेटेस्ट हो जाए फिर वापिस बाइंग आजाए तो इसमें डिप्स पे बाइं करने की रहे रहेगी एक सुब्स पाइंग करें अरुप पन्रा का स्टॉक लगाए बर पॉसिब्लीटी के वह स्टॉक दिखा सकता है इंडर नियर तो एंग पाग रिट भी देख लीजेगा क्योंकि दो दो ट्रेडिंग सेशन से हम इसमें प्रशू देख रहे हैं में शैलेश देसाई जी का सवाल आया है इंडिया बुल्स हाउजिंग इन्होंने खरीदा हुआ है स्टॉक को लेकर भी काफी सारे सवाल हमें आते हैं और हर लेवल पर यहां पर रीटेलर रीटेल इंवेस्टर्स को नुकसान ही जहिलना पड़ रहा है इनका जो खरीदभाव है वो 140 के पास है तो थोड़ा उपरी लेवल पर इन्होंने लिया हुआ है इस स्टॉक को लेकिन हम देख रहे हैं स्टॉक में लगातार गिरावट बनी हुई है पिछले काफी समय से और अगर इसी साल में देखेंगे तो करीब-करीब 26% इस स्टॉक और रिडी टूट चु कर लेना चाहिए जब तक एकांटर 122 रुपे की ऊपर ट्रेड नहीं करेगा तो 140 कहना काफी मुश्किल है तो जो भी कुछ उचाल मिलेगा 122 की उपर अब जैसे ही निकलेगा तो 128 से लेकि 130 इस रेंज में अगर चला जाता है तो एक बाल के लिए पोजिशन को क्या कर लेन एकजिट कर लेना क्योंकि यह जो रेंज है उसके लिए काफी मेक और ब्रेक लेवल वाला होगा 118 से लेकि 112 का रेंज तो 108 से लेकि 109 यह लेवल को ध्यान में रखे इसकी नीचे जाता है तो एक बाल के लिए पाड़ दे चीक है तो कुछ हाल में यहाँ पर निकलनी की साला आपको दी जारी है इंडिया बोस हाउसिंग फैनास में प्राइस को आप देखते रहें और कोई भी यहाँ पर रैली दिखे निकलनी कोशिश करें क्योंकि 140 के लेवल दिखना जल्द रहें